गुद मॉनिंग दोस्तों, नमस्कार, कोश्ण पीशन में आपका स्वागत है। आज में लेकि आऊंचे, लिए बहुती स्वाधी सब्जी दम आलू की सब्जी जैसे कि आप देखरे ही हूँ, वही सब्जेपने बनाने वाले हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है दम आलोगी सब्जी तो बने इस वीडियो साथ में बताता हूँ आपको स्टेप आ स्टेप ये फ्रेंड्स आफसे क्साम गरी है आपके जी बोईल की वे आलो ली है फ्रेंड्स इसका शिलका उतार ली है प्याज ली है टमाटन ली है फ्रेंड्स लेसून लिया है अद्रक लिया है हरी मिर्ची ली है फ्रेंड्स लाल सुक्यू मिर्ची कड़ी पत्ते नमक स्वाद के उन्चा लेना है तनियाप पाउडर हल्दी पाउडर जीरा इस अपने आफसेक साम करी है दम अलू बनाने के लिए इसमें काटे वाले चंबसकी साथ इसको बारिक बारिक छेद कर लेंगे सबी आलो में ताकि अपना जो मसाला है इसमें अंदर अच्छे से रम सकें और अपने अलू सब्सक्राइब आजैनल लाइक और शेयर करनो ना बोलें फ्रेंट्स comment तो friends जुरूर करें ताकि मुझे पता जल्च के मेरे वीडियो आपको पसंद आ रहें नहीं आ रहें bell icon को friends जुरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो को notification सबसे पहले आपको मिले तो यह अपने जो लाल म convection थी सुकी वी यह अपने पानी के अंदर बिगोदेंगे फ्रेंडस साबुत लाल म् depiction से बहुती स्वादिश सबने सब्ची ग्रेवी आती है तो अपने जो यह बोईल की आलू थे इसको अपने को फ्राइ करना है friends तेल के अंदर तो सभी आलू को अपन गौल्डन ब्राउन होने तक अपने को फ्राइ करना है दम आलू के सब्जी फ्रेंड्स बहुत ही स्वाधिस बनती है आप जरूर ट्राइगर के दें इस तरीके से बहुत ही आपको पसंद आएगी इदा के फ्रेंट्स हलके गॉल्डन ब्राउन हो चुके हैं तो अपने इसको अलग कर लेंगे जो अपनी जो पानी में भीगी विलाल मिर्ची थी इसको अपने मिक्सी की साहिता से पीस लेंगे इ और अपने टमाटर मिर्ची प्याज अद्रव लसुन जो थे इसको ग्रैंटर में अपने को पीस लेना है तो चलिए श्टार्ट करते हैं अपने कड़ाई के अंदर तेल लेंगे तेल हलका गरम हो जाए उसके बाद में इसमें अपना जीरा था वो एड़ कर देंगे वो थी और अपनी लाल मिर्ची थी अपनी मिक्सी के अंदर जो फिसी थी उसको एड़ कर देना है और इसको तब तक पकाना जो यह जो मिर्ची है तेल न छोड़ने लग जाए मिर्ची को सबजी के अंदर पकाना बहुती जूर्री होता है अगर मिर्ची अगर कच्छी रह जाए तो अपना सबजी का टेश बिगड सकता है तो ध्यान रखें मिर्ची अपनी पगने चीस ऑलो उसके बाद में यह एट कर देंगे तब तक अपने को चलाते रहना इसको तब तक पकाना है इसको तब तक अपना ये टमाटर मिल्ची प्याज लसुन अधरक अच्छी तरह पक जाए बहुती चांदार और बहुती अच्छी सब्जी अपनी दमालू की सब्जी पंती है तो इस तरीके से बनाए कि देगे फ्रेंट्स अपना जो मिल्ची के अंदर अपने टमाटर मिल्ची प्याज लसुन अधरक का जो पेश डाला था वो अपने को अच्छे से पकाना है वो तो उमीद करता हूं फ्रेंट मेरी ररेसिपे आपको पसंद रही होगी मैं डिफिरेंट ररेसिपे अपनी चैनल पर डालता रहता हूं और वीवर की डिमांड के साइन से नहीं 승 эфф ID लाता रहता हूं ओप लिजज रिकेस्ट हैं आप प्लीज सब्सकायमेस चैनल थे अट है क प्रेटिन सबसे पहले आपको मिले हैं अपना जो टमाटर मिट जप्याज लाजूण का दिर्ट का जो पेच्ट था वो अच्छे से पक चुका उसके बाद में धन्याप पाउडर डाल देंगे और नम्र काइट कर देंगे इसमें और इसको भी अच्छे से पकाना है ताकि से हैं अच्छा ग्रेवी का तो इसके बाद में जो पक जाए तो इसके बाद में अपने जो फ्राइ दूए जो प्राई कि पेवह जो आलू थे वह एट करने मसाले के अंदर कि शाइड कें कित्त अच्छ लगекотор रहा है कित looking अच्छी ड्रैवी आई जैसे मैंने मानाया उसी तरह के से जुरूर बनाएं आपको जुरूर जुरूर पसंद आएगी रेस्पी थोड़ देर के लिए डग देते हैं फ्रेंट्स देगे किता अच्छा गला रहा है इसका बहुती चांदार दम अलो के सब्जी बनके त्यार हुई है तो अपना जो बारी कटावा धनिया पता था वो अड़ कर देंगे फ्रेंट्स ताकि इसका जो दम अलो का जो flavor है वो बहुत ही अच्छा और दूगना हो उसके जब बहुत अच्छी ग्रेवी बनी है, जड़ा ग्रेवी ना रखें पाने और डाले तो बहुत ही अच्छी अपनी दम अलो को सब्सब्जी बने के त्यार है, फ्रेंट दो-तिन मिंट के लिए थोड़ा और चला देते हैं इसको तकि जो अपने अलो के अंदर अच्छे से मसाला अपना बेट जाए और अपनी सब्जी और भी स्वाधिश्ट होसके यदे के प्रेंट्स किती अच्छी अपनी दम आलो की सब्जी बन के त्यार है तो फ्लीज रिक्वेश्ट है तो फ्लीज सब्सक्राइब है चनल और लाइक और शेयर करना जरूर जरूर करें और कमेंट तो फ्रेंट्स जरूर करें ताकि मुझा पता चलिए मेरी वीडियो कि आने वाले वीडियो का नोटिपिकन से सबसे पहले आपको मिले दे के प्रेंट्स कित्ती अच्छी सब जिमनी है थैंक्यू दोस्तो बाई